लॉकडाउन शब्द भला इससे आज कौन वाकिफ नहीं होगा, लेकिन लॉकडाउन के साथ एक फीलिंग तो आती है कि वो मनमर्जी से नहीं होता है, यानी कि हम लोगों को लॉकडाउन मजबूरी में करना पड़ा था और सरकार की तरफ से बेसिकली उसको हमें दिया गया था। लेकिन आप जानते हैं एक जनजाति ऐसी भी है जो अपनी मर्जी से बाकायदा 60 घंटों का लॉकडाउन रखती है। उस 60 घंटों के दौरान न उस गांव में कोई आ सकता है, न उस गांव से कोई जा सकता है, यहाँ तक लोग अपने घरों से बाहर भी नहीं निकलते हैं। भला उस जनजाति के साथ ऐसी क्या समस्या रही होगी कि वो अपनी मर्जी से लॉकडाउन रखते हैं? तो देखिए, यहाँ पर भी कोई समस्या नहीं है, बल्कि एक बहुत महत्वपूर्ण कॉज है जिसके लिए वो लोग 60 घंटों के लिए अपने घरों में बंद रहते हैं। दरअसल पर्यावरण की सुरक्षा करने के लिए, प्रकृति के प्रति अपने प्रेम को दिखाने के लिए, नेचर के प्रति अपना एक सम्मान दर्शाने के लिए थारू जनजाति के लोगों के द्वारा एक उत्सव मनाया जाता है जिसको बरना त्योहार कहते हैं। इस बरना त्योहार के तहत ही लोग 60 घंटों के लिए अपने घरों में बंद हो जाते हैं। यहाँ तक कि उनके पशुओं का सामान, उनका अपना सारा सामान वो लोग घर में ही इकट्ठा कर लेते हैं। तो आज की वीडियो में इस इंटरेस्टिंग सी चीज़ को हम समझने वाले हैं। साथ ही हम समझेंगे कि थारू जनजाति के बारे में कुछ बेसिक फैक्ट्स और उसके बाद हम अनुसूचित जनजातियों के लिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में क्या प्रोविजंस किए गए हैं, किस आर्टिकल के तहत जो है किसी को अनुसूचित जनजाति घोषित किया जाता है, इन सारी चीज़ों को हम समझेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं Prachi Sanskriti IAS YouTube channel पर आप सभी का बेहद स्वागत करती हूं और आज एक बहुत इंटरेस्टिंग और इम्पॉर्टेंट वीडियो पर हम चर्चा करने वाले हैं। शुरुआत करते हैं। देखिए, थारू जनजाति के लोग सदियों से ये बरना नाम का जो पर्व है इसको मनाते आ रहे हैं। इसका उद्देश्य पर्यावरण की रक्षा के लिए लोगों को न सिर्फ जागरूक करना होता है बल्कि हरियाली को भी बचाना होता है। यदि कोई एक पत्ता भी तोड़ लेता है तो घर के बड़ों के द्वारा उसको पनिशमेंट दी जाती है। इतने सख्त नियम इस त्योहार के दौरान होते हैं। यहाँ पर देखिए कि थारू जो जनजाति है वो दरअसल नेपाल और भारत दोनों ही देशों में पाई जाती है। दोनों ही देशों में जो तराई वाला मैदान है उस तराई वाली पट्टी में दरअसल इन थारू जनजातियों का निवास स्थान है। बिहार के पश्चिम चंपारण जिले का जो बगहा और गोनाहा प्रखंड है उसमें करीब 200 से ज़्यादा गांव हैं। वहाँ का जो पूरा इलाका है उसको थरुहट के नाम से जाना जाता है और इस थरुहट में ही लगभग 3 लाख की आबादी इस जनजाति की रहती है। एग्जैक्ट फिगर की बात करें तो ये पौने तीन लाख है, two point seven four something lakh जो है इन लोगों की टोटल पॉपुलेशन है। तो आपने थारू जनजाति के बारे में क्या फैक्ट याद रखना है, तराई पट्टी और साथ में बिहार का जो चंपारण जिला है या वेस्ट चंपारण जो जिला है, पश्चिमी चंपारण जिला, वहां पर ये मिलते हैं।
स्वभाव से ये जनजाति काफ़ी मिलनसार और आतिथ्य सत्कार करने वाली होती है और इस जनजाति का जो जीवन है वो जंगल पर आश्रित होकर ही चलता है। खेती बाड़ी से अभी इनका इतना ज़्यादा जुड़ाव नहीं हुआ है और ये जंगलों पर ही अपनी आजीविका को निर्भर रखते हैं, इसीलिए जंगलों का महत्व इनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा होता है। आगे बढ़ते हैं अपनी पीपीटी की ओर। यहाँ पर देखिए, प्रकृति से थारू जनजाति की असीम निकटता है। जैसे कि मैंने बताया, अगर अपनी लाइवलीहुड के लिए आप फॉरेस्ट पर निर्भर होंगे तो फॉरेस्ट का दर्जा आपकी नज़र में वैसे भी बहुत ऊपर होगा, लेकिन ट्राइब्स तो वैसे भी जल, जंगल, जमीन इनको बहुत अपनेपन के साथ रखते हैं। तो वो जो एक बॉन्ड है थारू जनजाति का इस बरना त्योहार के माध्यम से तो बेहद तरीके से परिलक्षित होता है। तो देखिए, खेती किसानी करने वाला जो समाज है उसके कंपेयर में देखा जाए तो ये लोग काफ़ी पिछड़े हुए हैं। ये लोग प्रकृति को ही अपना देवता भी मानते हैं। थारू समुदाय के लोगों का ये मानना है कि जब बारिश होती है तो प्रकृति अपना सृजन करती है, पौधों का जो है उस टाइम पर सृजन होता है। किसी नए पौधे को कोई भी नुकसान ना पहुंचे, इसीलिए वो प्रकृति की रक्षा का पर्व बनाते हैं। देखिए, मानसून का एक जो है टाइम आता है, उस टाइम पे क्योंकि इन लोगों का मानना है नए नए पौधों का सृजन प्रकृति के द्वारा होता है, तो जुलाई अक्टूबर वाला जो ये टाइम है इस दौरान बेसिकली ये नेचर के प्रति मोर केयरफुल हो जाते हैं और इसी ड्यूरेशन के बीच में इन लोगों के द्वारा इस त्योहार को सेलिब्रेट भी किया जाता है। जो तरहुट वाला इलाका है जो मैंने आपको बताया, वहाँ पे जितने भी गांव हैं वो सारे गांव के लोग आपस में एक बैठक करते हैं और उस बैठक में बैठकर ये तिथि तय की जाती है। अमूमन जो ये त्योहार मनाया जाता है ये अगस्त सितंबर के आसपास जो है जो है मनाया जाता है, जैसा कि मैंने आपको बताया। इसमें देखिए शुरुआत कैसे होती है, पहले एक बैठक होती है, उस बैठक में तिथि तय कर लेते हैं कि कौन से वो डेज होंगे जब हम एग्जैक्टली इस फेस्टिवल को मनाना शुरू करेंगे। इस दौरान पीपल के पेड़ के चारों ओर मंत्रोच्चारण वगैरह करके खरपतवार जो है बांध दिए जाते हैं और जो सोखा सोखा यानी कि इन लोगों के जो गुरु होते हैं वो बेसिकली मंत्र वगैरह का उच्चारण करके पूजा करते हैं। ये देखिए, पीपल के पेड़ को बेसिकली बरखाना बोला जाता है और बरखाना में जो ब्रह्म स्थान है वहाँ पर वन देवी के पास पूजा करके पर्यावरण संरक्षण का जो है संकल्प लिया जाता है। जो महिलाएं हैं वो भोग लगाकर जो प्रकृति की देवी है उनको मनाने का प्रयास करती हैं और पूरी कम्युनिटी यानी कि पूरे समुदाय की रक्षा का वर भी मांगती है। साठ घंटों के बाद जब साठ घंटों का लॉकडाउन लग जाता है उसके बाद जब वो कंप्लीट हो जाता है फिर से जो है बरखाना यानी कि पीपल के पास जो पूजा है वो फिर से की जाती है और जो खरपतवार बांधे गए थे इसके चारों तरफ ये सब जो है हटा लिए जाते हैं।
इसके बाद जो है त्यौहार समाप्त हो जाता है, लोगों की सामान्य दिनचर्या स्टार्ट हो जाती है और आदिवासी परंपरा का जो गीत, नृत्य, संगीत है, इस सारे उत्सव के साथ इस फेस्टिवल को बेसिकली जो है अपनाया जाता है। देखिए, बरना नाम का ये जो त्यौहार है, इसके अंदर ये जो लॉकडाउन होता है, जब हम लोग लॉकडाउन वर्ड जानते भी नहीं थे, उससे भी बहुत पहले से, यानी कि सदियों पुरानी ये परंपरा को बेसिकली आप कहते हैं निभा रहे हैं। इस दौरान ना तो कोई गांव में आता है, ना ही कोई गांव से जा सकता है। साठ घंटे तक लोग अपने आप को पेड़ पौधों से, खरपतवार से, हरियाली घास से दूर रखते हैं। उनका मानना ये है कि अगर हम रोज़मर्रा की गतिविधियां भी करते हैं तो पेड़ पौधों को नुकसान पहुंचा सकते हैं, इसीलिए हमें क्या है, घर के अंदर बंद होकर रहना चाहिए। देखिए कितना अद्भुत ये एग्जाम्पल है, जहाँ पर एक समुदाय पर्यावरण की सुरक्षा के लिए अपने आप पर नियंत्रण रखता है। और ये चीज़ हम आज की पीढ़ी को सिखाने में बिल्कुल भी कामयाब नहीं हो रहे हैं कि हमें एक मानव के रूप में अपने आप को इतनी महत्ता नहीं देनी चाहिए कि इस संसार में जो अन्य जीव जंतु हैं उनको हम तुच्छ समझने लगे और अपने हितों की एवज पर उनकी एक तरीके से बलि देनी शुरू हो जाए। तो थारू समुदाय से हमें कुछ सीखने की ज़रूरत है तो यही साठ घंटे का लॉकडाउन है। अब देखिए, गलती से भी किसी पेड़ पौधे पर पांव ना पड़ जाए, इस बात का भी बकायदा इस त्योहार के दौरान ध्यान रखा जाता है। बरना की जब एक बार तारीख तय हो जाती है तो खाना पीना पहले ही बना लिया जाता है। जो पशु होते हैं, मवेशी होते हैं, उनके लिए चारे की व्यवस्था भी कर ली जाती है ताकि जो लॉकडाउन की एक अवधि है उसमें घर से बाहर बिल्कुल भी निकलना ना पड़े। यहाँ तक कि जो महिलाएं हैं वो इन दिनों सब्जियां भी नहीं काटती हैं। प्रकृति की इस कदर रिस्पेक्ट रखी जाती है कि वो सब्जी वगैरह भी इस दौरान नहीं काटते हैं। यहाँ पर देखिए एक बात का ध्यान रखिएगा, जैसे मैं ये कह रही हूँ कि सभी गतिविधियां बंद हो जाती हैं तो देखिए आप देखिए मजदूरी भी नहीं होती है, मजदूरी भी नहीं की जाती है, जिसकी वजह से किसी भी हरे पौधे को नुकसान ना पहुंचाया जा सके। अब मैंने आपको बताया था कि गांव में आना जाना बंद हो जाता है, तो गांव की चार दिशाएं और चार कोनों की सुरक्षा करने के लिए आठ सुरक्षा रक्षक जो है नियुक्त किए जाते हैं। इन आठ लोगों को जो उनको तैनात किया जाता है, इनको उनकी भाषा में डेंग वाहक कहते हैं। तो ये डेंग वाहक शब्द आपको थोड़ा सा याद हो, prelims में जैसे कई बार पूछा जा सकता है कि ये किस ट्राइब से बिलोंग करता है, तो थारू ट्राइब से ही जो है बिलोंग करता है। इन लोगों का मानना है कि ये हमारी जिम्मेदारी है कि आपदा से बचाव करने के लिए और वन देवी को खुश करने के लिए हमें बाकायदा वनस्पतियों की एक विधिवत आराधना करनी चाहिए और वनस्पतियों को जो एक उनका सम्मान है वो दरअसल देना चाहिए। जो हल्दी मिला कच्चा चावल होता है उससे अभिमंत्रित करके जो चार डेंग वाहक होते हैं, यानी कि जो सुरक्षा करने वाले लोग हैं, वो दरअसल गांव की सीमाओं पर उसको बांध देते हैं और ये विश्वास किया जाता है इनकी तरफ से कि इस तरह का ये जो अनुष्ठान है ये गांव को आपदा से या फिर अगर किसी प्रकार का रोग है तो उससे बचाता है।
अब देखिए यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग सी चीज़ मैं आपको बताती हूँ। ये जो त्योहार है ये इतना आप कह सकते हैं कि सीख लेने वाला है कि प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा जो मन की बात एक प्रोग्राम होता है, उस प्रोग्राम में इस त्योहार का जिक्र जो है उनके द्वारा किया गया था और उन्होंने भी देशवासियों से एक अपील की थी कि हमें थारू जनजातियों से प्रकृति के महत्व को समझने की थोड़ी सी आवश्यकता है। यहाँ पे आप देखेंगे अगस्त 31 2020 की एक न्यूज़ है जिसमें बताया गया है कि प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा जो ये बरना त्योहार है इसकी प्रशंसा की गई है। अब हमने देखिए इनके त्योहार के बारे में जान लिया, अब हम थारू जनजाति के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। थारू शब्द की जो उत्पत्ति हुई है वो जो ओरिजिन है वो है स्थावर नाम से। ये जो स्थाविर वर्ड है, देखिए स्थाविर का अर्थ ये होता है कि बौद्ध धर्म की एक शाखा है थेरवाद, या उसकी एक परंपरा है थेरवाद, इसको मानने वाला जो भी होता है वो स्थाविर होता है। तो बौद्ध धर्म की थेरवाद परंपरा से इस वर्ड का ओरिजिन माना जाता है और वहीं से जो है थारू जनजाति का भी एक ओरिजिन माना जाता है। लेकिन ध्यान रखिएगा ये लोग बौद्ध धर्म को नहीं मानते हैं, ये लोग शिव की पूजा करते हैं और शिव की पूजा ये महादेव के रूप में करते हैं। इसके अलावा ये नारायण की पूजा करते हैं, नारायण को जो प्रकृति का देवता है उसके रूप में इनके द्वारा माना जाता है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो तराई वाला एरिया है वहां पर ये पाए जाते हैं। तो देखिए अगर आप ये देखेंगे कि ये जो एक पूरा का पूरा नेपाल का दिख रहा है, ये यहाँ पर तराई पट्टी आती है, ये इंडिया है, और ये बीच में जो पूरा का पूरा आपको एरिया दिख रहा है तराई पट्टी वाला, इस तराई की पट्टी के एरिया में रहते हैं। ये कहाँ पे आती है, जो शिवालिक या फिर निम्न हिमालय है उसके नीचे जो है ये एरिया आता है। तो ज्योग्राफिकली रूप से इसकी लोकेशन थोड़ी सी ध्यान रखिएगा। तो भारत और नेपाल दोनों जगह जो है थारू जनजाति के लोग मिलते हैं। भारत की बात करें तो अधिकांशतः उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और बिहार में ये लोग रहते हैं। अब बिहार का तो जो वेस्ट चंपारण डिस्ट्रिक्ट है वो बेसिकली इसके लिए जाना जाता है। उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और बिहार में एक अनुसूचित जनजाति के रूप में इनको चिन्हित किया गया है। शेड्यूल्ड ट्राइब के रूप में थारू जनजाति को माना गया है। शेड्यूल्ड ट्राइब क्या होता है इसके बारे में हम पढ़ेंगे। इनकी आजीविका वनों पर ही आश्रित रहते हैं, हालांकि धीरे धीरे कुछ लोग जो है वो एग्रीकल्चर की तरफ भी बदलाव कर चुके हैं। अगर इनके आर्ट एंड कल्चर की बात की जाए तो एक बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो दीपावली है, जो हमारे लिए इतनी खुशियों से, चमक से, रोशनी से भरा हुआ त्यौहार है, ये लोग दीपावली को शोक के उत्सव के रूप में मनाते हैं। और I think Uttarakhand pcs में ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है, एक दो pcs में और पूछा जा चुका है, तो थोड़ा सा मतलब इस तरह के फैक्ट्स आपको पता होने चाहिए। तो दीपावली का दिन शोक के रूप में मनाते हैं। अगर इनकी भाषा की बात करें तो थारू भाषा की अलग-अलग बोलियां हैं। इसके अलावा हिंदी, उर्दू, अवधी भाषा के जो अलग-अलग रूप हैं जो इन लोगों ने अपने डायलेक्ट के हिसाब से बदल लिए हैं, उसका प्रयोग ये आम बोलचाल की भाषा के लिए दरअसल करते हैं।
तो यहाँ पे एक पिक्चर आप बड़ी सुंदर सी देख सकते हैं। देखिए मैंने आपको बताया ये भगवान शिव को महादेव के रूप में पूजते हैं, ठीक है। महिलाओं को देखिए संपत्ति में ज़्यादा मजबूत अधिकार प्राप्त है। उत्तर भारत में इनका निवास स्थान है। उत्तर भारत में पितृसत्तात्मक जो है एक परंपरा देखी जाती है। तो पूरे उत्तर भारत के विपरीत यहाँ पर फीमेल्स को ज़्यादा पावर मिलती है फैमिली हायरार्की की अगर बात करें तो। यहाँ तक कि प्रॉपर्टी के मामले में भी जो महिलाओं का अधिकार होता है वो पुरुषों के मुकाबले ज़्यादा मजबूत है। तो अगेन ये क्योंकि एक अलग डिफरेंट फैक्ट है तो इसको ध्यान रखिएगा। अगर मानक पकवानों की बात करें जिनके लिए जाने जाते हैं तो बगिया या डिकरी है तथा घोंगी है। दरअसल इसमें जो चावल होते हैं, उबले हुए चावल का पेस्ट बना के इस तरह के डिफरेंट शेप्स के साथ इस चीज़ को बनाया जाता है। तो बगिया या डिकरी या घोंगी ये इनके जो है पकवान के नाम है, इसको थोड़ा सा याद रख लीजिएगा। तो ये तो हमने पढ़ा बरना त्योहार और थारू जनजाति के बारे में। अब दरअसल हमें अनुसूचित जनजाति शेड्यूल्ड ट्राइब ये वर्ड जो है इसका थोड़ा सा पता होना चाहिए। क्यों? क्योंकि थारू जनजाति को उत्तराखंड में, बिहार में जो है क्या है अनुसूचित जनजाति घोषित किया गया है। तो देखिए जो संविधान का अनुच्छेद 266 क्लॉज 25 है उसमें ये कहा गया है कि अनुसूचित जनजाति वो समुदाय होंगे जिनको संविधान के अनुच्छेद 342 के तहत क्या है सूचीबद्ध किया गया होगा। और जो अनुच्छेद 342 है वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्या कहता है? ये कहता है कि अनुसूचित जनजातियां वे समुदाय हैं जिनको राष्ट्रपति के द्वारा या तो एक क्या है आधिकारिक अधिसूचना के द्वारा, या तो उन्होंने एक सार्वजनिक आधिकारिक अधिसूचना देनी है, दे दी है, या फिर संसद द्वारा संबंधित अधिनियम में संशोधन करके घोषित किया गया है। यानी कि या तो जो संसद है, पार्लियामेंट है, उसने क्या किया है, जो एक्ट्स हैं उन एक्ट में अमेंडमेंट करके किसी जनजाति का नाम वहाँ पे डाल दिया है और लिख दिया आज से शेड्यूल ट्राइब होगी, या फिर राष्ट्रपति के द्वारा सार्वजनिक सूचना के माध्यम से ऐसा किया गया है। तो जो नाम वो आएगा वो आर्टिकल 342 के तहत शेड्यूल ट्राइब में आ जाएगा। देखिए अनुसूचित जनजातियों के बारे में एक चीज़ को ध्यान रखिएगा कि ये जो दर्जा मिलता है ना, ये राज्य या केंद्र शासित स्तर पर मिलता है, यानी कि कोई शेड्यूल ट्राइब पूरे भारत में शेड्यूल ट्राइब हो ऐसा होना संभव नहीं है। अगर एक शेड्यूल ट्राइब किसी राज्य में या किसी केंद्र शासित प्रदेश में अनुसूचित जनजाति के रूप में सूचीबद्ध है तो दूसरे राज्य में भी हो ऐसा होना आवश्यक नहीं है। वो हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है, केस बाय केस डिफर करता है। जैसे यहाँ पे दिखाया गया है कि जनजातियों की जो सूची है वो राज्य और केंद्र शासित प्रदेश से संबंधित होती है, और अगर अनुसूचित जनजाति के रूप में घोषित एक समुदाय को दूसरे राज्य में भी यह दर्जा प्राप्त हो ऐसा अनिवार्य नहीं है। तो ये स्टेट के आधार पर होती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। prelims के लिए कम से कम आपको ये पता होना चाहिए। दिस जो इस तरह के स्टेटमेंट होते हैं वही जो है पूछे जाते हैं, राइट। तो एक छोटी सी वीडियो थी जिसमें थारू जनजाति के बरना त्योहार के बारे में हमने पढ़ा और शेड्यूल्ड ट्राइब्स के बारे में हमने जाना। दोनों ही चीज़ें prelims के लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण है। बाकी इन सारी चीज़ों को एग्जाम्पल के रूप में, केस स्टडी के रूप में, या पर्यावरण पर अगर आप कोई एस्से लिखते हैं उस एस्से में एक स्टोरी के रूप में कि एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन को लेकर हम थारू ट्राइब से कुछ सीख सकते हैं, आप यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह इंटरलिंकिंग के द्वारा जो है सिलेबस पढ़ा जाता है और यही upsc की डिमांड भी है। मुझे उम्मीद है ये इंटरेस्टिंग सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। बहुत जल्द मिलूंगी मैं आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।